नमस्कार दोस्तों मिलिंदर माइडियो प्रिटिजम चैनल कैनेडा मेडिटेशन एडिपोटिविशन और स्पीकर दोस्तों बहुत सारे मैसेज मुझे आते हैं क्वेशन पूछे जाता है कि सबकॉंशिस माइंड भी आप वीडियो बनाएं तो दोस्तों सबकॉंशिस हम उसको समप नहीं कर सकते सबकॉंशिस माइंड कैसे काम करता है कैसे वो हमारे पूरी लाइफ को कंट्रोल करता है हम कैसा सोचते हैं कैसा बहेव करते हैं हम लाइफ में क्या बनते हैं हमारे सबकॉंशिस माइड इसको डिसाइड करता है इसको कंट्रोल करता है तो सबकॉं में उसके सीरियल वाइज एक रो तीन चार पांच बागों में डिटेल में सबकुंशिस माइड के काम पे उसको कैसे उसकी जो कंडिशनिंग है वो चेंज करके हम अपनी लाइप चेंज कर सकते हैं उस पे में वीडियो बना सकती हूं लेकिन आपको मुझे बताना पड़ेगा क्या आप ऐसा चाहते हैं चाहते हैं क्योंकि आपका टा Ideal में अगर आपको पहले ही बहुत नौलज है तो मैं आपका जो है वो टाइम नहीं लेना चाहती लेकिन ठोड़ा सा क्योंकि रेक्वेस्ट वे तो मैं आप इतना कहने चाहती हैं कि हमारा संब uses माइर इतना पावर जैसे अपने देखा होगा आइस बर्च जो पानी के पहाड होता है तो वो उपर बहुत छोटा सा दिखाई देता है लेकिन उसका जो 90% और 90% से ज़्यादा पानी के नीचे होता है लेकिन दिखाई नहीं देता इसी तरह से हमारा सबकॉंशिस माइड और हमारा कॉंशिस माइ माइड है जो हमें दिखाई देता है जिसे हम सोचते हैं जिसे हम डिसाइड करते हैं कि आज क्या करना है किसे मिलना है क्या कहना है प्लैनिंग करते हैं वो हमारा कॉंशिस माइड है जो के 10% से भी कम है लिकिन जो 90% है जो डिसाइड करता है कि जब अगर किसी ने हमें हमको कु मुझसे ऐसा हो गया, subconscious mind तया करता है कि हमारी ब्रीदिंग है, हमारा जो heart rate है हमारा food digest हो के हमारा blood बन रहा है, वो सब हमारा subconscious mind जो है, हमारी beliefs क्या है, हमारी conditioning क्या है, सब हमारी subconscious mind है हमारे ज़न्मों ज़न्मों के जो संसकार है, जाम बच्पन से लेकर अब तक जो संसकार हमें मिले है जिससे हमारा present है और हमारा future होगा वो सब हमारे subconscious mind में है तो subconscious mind को आप सोच लो कि जैसे autopilot है कि जब हम जहाज में सफर करते हैं तो एक stage पे जाकर वो जो plane है वो autopilot में चला जाता है और वो उस समय तक autopilot पे रहता है जब तक हम उसकी जो प्रोग्रामिंग है उसको चीज नहीं करते हैं इसी तरह से हमारा subconscious mind autopilot है आल्मोस्ट बच्पन से जन्म से लेकर साथ और तस साल तक काफी मारी beliefs बन जाती है हमारे कार से नवाइडमेंट से स्कूल से और उसके बाद भी बड़े होने तक वो बलीप और एड होती जाती है लेकिन जब एक stage के बाद 25 और 26 के बाद आल्यदी हमारी personality डवेल्प हो चकी को जब तक हम change नहीं करते हैं जब तक उसको हम manually अपने efforts के learn करके change नहीं करते हैं हमारा subconscious mind जो पहली conditioning है उसी तरह से काम करता चला जाएगा और हमें कोई नई result नहीं मिलेंगी अगर हम नई result चाहते हैं तो subconscious mind की programming को change करना ही पड़ेगा सो subconscious mind की programming को कैसे change करना है आप comment box में लिखिए कि आप क्या चाहते हैं कि मैं आपको वो साधे steps बताओं जिससे अब subconscious mind की programming को change करके अपनी life को change कर सकते हैं और दोस्तों बहुत सारे comments आते हैं बुक के बारे में आप कहते हैं आनी रही दोस्तों आनमुस वेट का जो पीरिड है बहुत ही जल्दी पूश्य देखों में आएगी तो थोड़ा सा और इंतजार और भास फिर आपकी लाइप चेंज होने वाली है हमारी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत दनवाद आप बैल जो बटन है उसको दुबाना मत बूलिए क्योंकि बहु मारे वीडियो आएगा आपको नोटिफिकेशन आजाएगा और हमें जो है इतना स्पोर्ट करने के लिए आपका बहुत बहुत शकुरी है थैंक यू सो मच